विभिन मांगों को लेकर कॉंग्रेस कार्यकरताओं ने दिया धर्ना बिहार को विशेश राज्य का दर्जा देने वा अन्य मांगों को लेकर कॉंग्रेस कार्यकरताओं ने मन्सू रचकमे मंगलवार को धर्ना दिया धरना कार्यक्रम की अध्यक्षता कर रहे कॉंग्रस प्रक्षंड अध्यक्ष बालेश्वर महतों ने अपने संबोधन में कहा कि बिहार राज्य विशेश राज्य का दर्जा पाने का हकदार है और ये हक केंद्र की मोधी सरकार नहीं दे रही है कहा कि बिहार जैसे पिछडे राज्य को ये दर्जा मिलने से विकास की गती तेज होगी और हमारा बिहार भी विक्सित राज्यों की श्रेनी में आ जाता कहा कि भगवानपूर प्रखंट के मेहदौली से लेकर मनसूर अच्क के गुर्दासपूर तक संथ चोड़ाई करन ना होना गुर्भाग्यपून है क्योंकि इसके हम लोगों को काफी समस्याओं का सामना करना पंग रहा है उन्होंने कहा कि जिले भर में अपराद बढ़ गया है और इसे रोखने के कारगव उपाएं नहीं हो रही है उन्होंने बच्वाड़ा प्रक्षंट के रिसीगपूर में एकी परिवार के चार लोगों की हत्या मामले में न्यायत जांच की मान की साथी चम्ठा में बाद पीड़तों की उचित सहायता करने की मान जिला प्रशासन से की है मौकितर मंदल अध्यक्ष संजय पास्वाण, शामनंदन महतों, रामतन्यान महतों, रामकुमार चौदरी, रामदिलास चौदरी, मनुच पास्वाण, अर्जुन राय आदी ने भी कार्यक्रम को संबोधित किया मन सुरजपते अमिद कुमार की विपोर्ट